खुद से जीतने की जिद है मुझे, खुद को ही हराना है। मैं भीड़ नहीं इस दुनिया की, मैं भीड़ नहीं इस दुनिया की, मेरे अंदर भी एक जमाना है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Operation vijay में। दोस्तों मैं हूं akhileshyadav। आज हम लोग साइंस में वर्क एंड पावर एनर्जी पढ़ रहे हैं, उसका आज हम न्यूमेरिकल देख रहे हैं। आज उसकी तीसरी वीडियो है। थ्योरी हमने पूरा समाप्त कर दिया है। यदि चैनल पे नए हैं, नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं, वहाँ से देख लीजिए, नहीं तो जाके प्लेलिस्ट से। तो आज इसका न्यूमेरिकल का तीसरा है, तो आज रिलेटेड है आपका वर्क बराबर डब्लू बराबर एम जी एच पर आधारित प्रश्न। हमने पिछले वीडियो में देखा था भी बराबर काइनेटिक एनर्जी बराबर होता है एक बटे दो एम we square पर रिलेटेड क्वेश्चनों को आज हम लोग देखते हैं वर्क बराबर एम वी अरे एम जी एच पर आधारित। ठीक, तो चाहे जिस भी एग्जाम की आप तैयारी करते हो, N T P C, group D, air force, N D A, कोई भी तैयारी करते हो गवर्नमेंट एग्जाम की, तो यहाँ से क्वेश्चन जो है साइंस अगर आ रही है तो क्वेश्चन जो है यहाँ से तीन से चार क्वेश्चन सबसे ज़्यादा यहीं से क्वेश्चन आता है, वर्क पावर एंड एनर्जी। तो एकदम कंसंट्रेट होकर पढ़िए। एक देखिए इसमें होता है वर्क डब्लू बराबर होता है एम जी एच, एक होता है डब्लू बराबर आपका एफ एस कॉस थीटा, और एक डब्लू बराबर होता है एक बटे दो एम वी स्क्वायर। देखिए डब्लू ही बराबर तीन तरह के तीन क्वेश्चन, अरे तीन सूत्र होते हैं इसके लगाने के लिए। ठीक, तो देखिए कब कौन कहाँ प्रयोग किया जाता है वो समझ लीजिए, नहीं तो कंफ्यूजन आपको हो जाएगी कि कौन इसमें प्रयोग करे। देखिए जब हाइट वाली बात करें किसी क्वेश्चन में, हाइट जैसे कि कहे कि नीचे से ऊपर ले जा रहे हैं वस्तु को उठाकर या ऊपर से नीचे ला रहे हैं, तो हाइट वाली बात करें तो डब्लू बराबर एम जी एच लगाइएगा। ठीक, एक डब्लू बराबर होता है एम जी, एम जी भी होता है ना, डब्लू बराबर एम जी, द्रव्यमान गुणे गुरुत्वीय त्वरण होता है ये, ये डब्लू बराबर एम जी। तो ये इससे मतलब नहीं है, बस ये आपसे इन तीनों से मतलब है। तो यहाँ पे देखिए जब हाइट वाली बात करें या कोई वस्तु नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे ले जाते हैं तब इसको लगाएंगे। जब कहे कोई बल यानी फोर्स, बल और विस्थापन की बात करें, जैसे कह दे किसी वस्तु को बल की दिशा में बल लगाकर विस्थापन किए गए क्रिया को क-, कहते हैं कार्य। डब्लू बराबर होता है एफ एस कॉस थीटा। ये दे दे कोण दे दे और बल दे दे, विस्थापन दे दे, तो डब्लू बराबर ये लगाएंगे। जब वेग की बात करें, वेग की बात करें, जैसे कोई गाड़ी आपने स्टार्ट किया 10 किलोमीटर प्रति घंटा से, तो बताइए कुछ दूर बाद जो है उसका कार्य किया गया कार्य क्या होगा। तो वेग की, या कोई व्यक्ति चल के यहाँ से 10 किलोमीटर गया तो वो जब वेग की बात करें तो डब्लू बराबर एक बटे दो एम we square लगाएंगे। ठीक, तो ये तीनों आपने समझ लिया कि कब कौन कहाँ पर लगाया जाता है। तो यहाँ पे देखिए हमें यहाँ पे जो पढ़ना है आज का जो टॉपिक है आपका डब्लू बराबर डब्लू बराबर एम जी एच। यम क्या है? द्रव्यमान है, वस्तु का द्रव्यमान है। जी क्या है? गुरुत्वीय त्वरण है, गुरुत्वीय त्वरण है। और एच क्या है? हाइट है, यानी ऊंचाई है। कोई वस्तु जितनी ऊंचाई पर ले जाया जाता है या ऊंचाई से नीचे लाया जाता है। देखिए, एक कूली ज़मीन से 20 केजी मतलब 20 किलोग्राम का सामान उठाता है, तो यहाँ पे द्रव्यमान यम बराबर 20 केजी दे दिया है, उठाता है और उसे ज़मीन से 2 मीटर ऊपर रखता है, मतलब उठा कर ले जाकर 2 मीटर ऊपर रख रहा है, तो ऊंचाई वाली बात किया ना, 2 मीटर, तो यच बराबर, यच बराबर कितना आ गया? 2 मीटर। ठीक, तो सामान, सामान पर उसके द्वारा किया गया कार्य पूछा है, डब्लू बराबर पूछा है, आप आपको यहाँ पे जी नहीं दिया है, तो जी बराबर यहाँ पे दिया था क्वेश्चन में, जी बराबर आप मान रख, मान सकते हैं 10 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। जी बराबर क्या मान सकते हैं? 10 मीटर प्रति सेकेंड। ठीक, तो यहाँ पे मान रख लीजिए, डब्लू बराबर क्या है? एम जी एच, तो एम का मान है 20 और जी का मान है आपका 10, दस, जी बराबर 10 मीटर प्रति सेकेंड, जी बराबर नाइन, नौ दशमलव आठ भी होता है, जी बराबर 10 भी होता है। जब दे दे तो यहाँ पे देगा, अगर क्वेश्चन में दे जी बराबर 10 तो 10 रखिए, अगर जी बराबर नौ दशमलव आठ दे तो नौ दशमलव आठ रखिएगा। ठीक, जब कुछ न दे, न जी दस ही दे न नौ दशमलव आठ ही दे, तो जी का मान देखिए कि ऑप्शन में कहीं तो जो है पॉइंट में तो यानी दशमलव में तो आंसर नहीं है। जब दशमलव में आंसर नहीं आएगा तो यहाँ पे जी बराबर दस रखिएगा, अगर दे, दे, डेसिमल में आंसर आ गया तो यहाँ पे जी बराबर नौ दशमलव आठ रखिएगा। ठीक, क्लियर हो गया कब रखना है कब नहीं। तो यहाँ पे देखिए जी का मान दस रखें और ऊंचाई दिया है दो मीटर, तो दो का मल्टीप्लाई कर देती। यहाँ पे देखिए बीस दहा में दो सौ, दो सौ दूना चार सौ, तो कितना आ गया चार सौ जूल। वर्क बराबर उसके द्वारा किया गया कार्य क्या आ गया चार सौ जूल। समझ में आई बात। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अभी तक चैनल पे नए हैं नहीं दे, अगर सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। हमने ये अगला क्वेश्चन है, यदि व्यक्ति भूमि से 25 किलोग्राम का सामान उठाता है और इसे भूमि से 2.5 मीटर के ऊपर सिर पर रखता है, मतलब ज़मीन से उठाकर दो दशमलव ढाई मीटर ऊपर उठा के अपने सिर पर रखता है, तो यदि जी बराबर 10 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर हो तो यहाँ पे देखिए जी बराबर दे दिया है तो आप अपने से मत मानिएगा, जी बराबर दे दिया तो जी बराबर 10 ही रखिएगा। तो सामान पर किए गए उसके द्वारा कार्य पूछा है, डब्लू पूछा है आपसे। पहले देखिए यहाँ पे 25 किलोग्राम यानी कि यम का द्रव्यमान दे दिया है 25 के जी, ठीक, फिर उसके बाद दो दशमलव पाँच मीटर हाइट दे दिया है आपको, दो दशमलव पाँच मीटर, और जी का मान दे दिया आपको दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर दिया है। तो आपसे डब्लू वर्क बराबर पूछा है, तो वर्क बराबर आपको बहुत अच्छे से पता होता है, जिसमें हाइट दिए, जिसमें हाइट दे तो वर्क बराबर होता है एम जी एच होता है। तो एम बराबर क्या है पच्चीस, जी बराबर दस और एच बराबर दो दशमलव पाँच है। तब यहाँ से देखिए दो दशमलव पाँच में दस का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डेसिमल हट गया, पच्चीस का पच्चीस में मल्टीप्लाई करेंगे कितना छः सौ पच्चीस जूल आ गया। तो वर्क का देखिए यहाँ पे 625 मीटर प्रति सेकंड भी दे देता है, 600 मीटर भी दे देता है, 625 यहाँ पे ये वाला, ये वाला खेल यूनिट वाला भी खेल कर देता है। कभी-कभी मीटर स्क्वायर दे देगा, कभी आपको जो है मीटर क्यूब दे देगा। तो यहाँ पे देखिए वर्क का मात्रक होता है जूल, तो जिसमें जूल होगा जिस ऑप्शन में वही मारिएगा। ठीक, यहाँ पे माइनस भी दे देता है तो नहीं प्लस में रहेगा। क्यों, जब देखिए उठा के रख रहा है सर पे तो प्लस होगा, जी बराबर के दे दिया है ना, जी बराबर दस, तो यहाँ पे प्लस होगा। अभी हम देखेंगे अगले क्वेश्चन में जहाँ पर जो है माइनस में भी आएगा। ठीक, तो यहाँ पे वर्क बराबर आपका निकल आया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। हमने कहा ना कि इसमें देखिए आंसर जो है आपका किस तरह आएगा, पहले ध्यानपूर्वक समझिएगा। एक के एक के जी के वस्तु को 10 मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है, गुरुत्व बल द्वारा किया गया कार्य आपसे पूछा है, जी बराबर दे दिया 9.8 मीटर प्रति सेकंड दिया है। ठीक, तो गुरुत्व बल द्वारा अगर आप गुरुत्वाकर्षण के विपरीत दिशा में जाएंगे तो जी बराबर आप जी बराबर यानी जी का मान माइनस लेंगे, माइनस लेंगे। अगर गुरुत्वाकर्षण के गुरुत्वाकर्षण के ही दिशा में आएंगे तो जी बराबर जी का मान जो है प्लस लेंगे। हमने कहा जब कोई चीज़ जो है नीचे से गुरुत्व, जब कहे वह क्वेश्चन में कंडीशन दे कब, जब जो है गुरुत्व बल का नाम दे तब। जब कोई वस्तु ऊपर से नीचे गिराई जाएगी तब जी बराबर प्लस लेंगे। जब कोई वस्तु ऊपर से नीचे यानी गुरुत्वाकर्षण के विपरीत जा रही है ना, गुरुत्वाकर्षण किसी वस्तु को नीचे की तरफ खींचता है, तो जब कोई वस्तु ऊपर फेंकेंगे तो विपरीत जाएगी, गुरुत्वाकर्षण बल इस तरह लगता है, वस्तु इस तरह फेंकेंगे तो विपरीत जा रही है। जब वस्तु इस, इस तरह फेंकेंगे तो जी बराबर माइनस लेंगे, जब वस्तु जो है ऊपर से फेंकी जाएगी नीचे की तरफ तो जी बराबर प्लस लेंगे। ठीक, तो यहाँ पे जो जी का मान है, जी का मान है 9.8 तो माइनस में लेंगे। एक के एक के जी का वस्तु का भार है तो यम बराबर दिया एक के जी और 10 मीटर हाइट दिया है आपका 10 मीटर और जो है जी बराबर दिया है 9.8 मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर दे दिया है, तो माइनस नाइन पॉइंट मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर ले लेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ऊंचाई मतलब नीचे से ऊपर उठाया जा रहा है, तो नीचे से ऊपर उठाया जा रहा है तो विपरीत दिशा में जा रहा है, तो विपरीत दिशा में जाएगा तो माइनस में लेंगे। तो यहाँ पे डब्लू बराबर आपसे पूछा है, डब्लू बराबर क्या होगा, तो यहाँ से डब्लू बराबर निकाल लीजिए, कितना आ जाएगा, एक गुणे दस गुणे नाइन माइनस नाइन दशमलव आठ, नौ दशमलव आठ आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ से कितना आ गया, अंठानवे, अंठानवे जूल। कार्य किया गया कितना हो गया, अंठानवे जूल माइनस में होगा। ये आंसर कितने में आएगा, माइनस में आएगा, माइनस अंठानवे जूल। ये हो गया। देखिए नौ दशमलव आठ में दस का मल्टीप्लाई करेंगे डेसिमल हट जाएगा तो अंठानवे जूल हो जाएगा। ये माइनस माइनस लग गया तो किया गया कार्य माइनस में आएगा, यानी कि माइनस अंठानवे जूल। जब कहे कब, जब गुरुत्व बल द्वारा कार्य कहे तब आप इस तरह लेंगे ना, अन्यथा जैसे पिछले क्वेश्चन में दिया था तो वैसा नहीं करेंगे, ठीक। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। ये लास्ट क्वेश्चन है। एक मजदूर भूमि से पंद्रह केजी का सामान लेता है और उसे भूमि से एक मीटर की मीटर ऊपर उठाता है और अपने सिर पर रख लेता है। उसके द्वारा सामान पर किए गए काम की गणना करें। जी बराबर आपको मानना कितना है, दस मीटर प्रति दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर लेना है, ठीक। तो यहाँ पे देखिए पंद्रह के जी का सामान है, यानी द्रव्यमान दे दिया है पंद्रह के जी, ठीक। फिर उसके बाद एक मीटर ऊपर उठाता है, एच बराबर दिया है एक मीटर, और उसके बाद जी बराबर आपको दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर लेना है, यहाँ पे दिया है, अपने अपने से नहीं कुछ मानना है। और डब्लू बराबर किया गया उस पर कार्य पूछा है, तो डब्लू बराबर क्या होता है, एम जी एच। जहाँ पर ऊंचाई वाला बात करें वहाँ पर हमेशा रखेंगे डब्लू बराबर एम जी एच। जहाँ पर वेग की बात करें वहाँ पर डब्लू बराबर क्या रखेंगे, एक बटे दो एम we square रखेंगे। और जहाँ पर बल और विस्थापन की बात करें वहाँ पर डब्लू बराबर एफ एस कॉस थीटा रखेंगे। क्लियर हो गया। तो यहाँ पर ऊंचाई की बात किया है तो एम जी एच रखेंगे। द्रव्यमान दिया है कितना, पंद्रह, जी का मान दस लेना है और एच का मान दिया एक मीटर, तो एक मीटर रख दीजिए, तो कितना आ गया एक सौ पचास जूल वर्क उसके द्वारा किया गया उस सामान पर कार्य कितना आ गया, 150 जूल। समझ में आया? तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी दोस्तों। तो अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। देखिए ये W बराबर एम जी एच पे आधारित जितने भी क्वेश्चन बन सकते थे हमने करा दिया है। आप थ्योरी इसका जो है ज़रूर से ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, ठीक। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।